जय अघोर हाड़ू। मेरे जितने भी दोस्त हैं, मेरे जितने भी सब्सक्राइबर दोस्त हैं और मेरे जितने भी व्यूअर्स हैं, उन सबको मेरी तरफ से प्रणाम स्वीकार हो। और जैसे कि मैं थोड़ा सा अभी बिजी चल रहा हूँ, मैं किसी काम के सिलसिले में अभी पंजाब आया था। पहले तो गुजरात अहमदाबाद में था, फिर अभी पंजाब आया हूँ काम के सिलसिले में। तो ये काम ख़त्म करने के बाद मैं अपना अपना एरिया में लौट जाऊँगा वापस। तो काफ़ी सारा मेल मुझे इस हिसाब से आया कि गुरुजी हमें सिद्धियाँ हासिल नहीं हो रहा है, क्या कारण है, क्या गलतियाँ हमसे हो रहा है। देखो, गलतियाँ का तो काफ़ी बड़ा चीज़ होता है, काफ़ी कुछ गलतियाँ आप लोग भी करते हो। सबसे बड़ा गलती होता है कि कुछ लोग गुरु बिना गुरु के साधना में बैठ जाते हैं, ना वो लोग गुरु धारण करते हैं, ना गुरु का आज्ञा पालन करते हैं, सिर्फ यूट्यूब में देखा हुआ वीडियो के ऊपर आधारित करके वो लोग साधना में बैठ जाते हैं। जबकि नेट यूट्यूब कभी भी पूर्ण ज्ञान कोई नहीं दे सकता। किसी का भी चैनल देखो, किसी भी देख लो, पाँच मिनट दस मिनट पंद्रह मिनट में कोई पूर्ण ज्ञान नहीं देता है, कुछ ना कुछ छूट जाता है। और कोई भी साधना में अगर हम अपूर्ण ज्ञान, पूर्ण जानकारी के बिना बैठेंगे तो वो साधना कभी भी पूर्णता नहीं होगा। काफ़ी कुछ चीज़ मायने रखता है साधना के संबंधित सिद्धियाँ हासिल के लिए, बहुत कुछ मायने रखता है। जैसे कि मैंने पहले भी काफ़ी वीडियो में मैंने बता चुका हूँ कि गुरु सबसे एक ऐसा मार्ग है गुरु की तरफ जो साधक का पहला रास्ता ही चाहिए। मतलब साधकों के लिए पहला रास्ता ये होता है कि गुरु को वो चयन करे, गुरु की रास्ते में बढ़े, तब आगे की रास्ता गुरु ही बताएगा कि आगे के रास्ता किस तरफ जाना है, किस तरफ चलना है, वो आगे की रास्ता गुरु ही निर्णय करेगा। उससे पहले जो भी करेगा आपको करना पड़ेगा कि एक सही मायने में गुरु चयन करे, उसके बाद आगे की रास्ता गुरु ही दिखा देगा। लेकिन कुछ साधक भाई ऐसा है जो यूट्यूब के वीडियो को देखते ही साधना शुरू कर देते हैं। कल देखे कि स्वर्ण दया यक्षिणी साधना अच्छा लगा, धन संपत्ति सोना देने वाला है, उसमें साधना में बैठ गए। फिर परसों देखा स्वर्ण परी साधना, उसमें पाँच तोला सोना हर रोज देता है, तो उसको देख के भाड़ में गया ये पहले वाला यक्षिणी साधना, अभी पकड़ते हैं परी को, वो पाँच तोला देगा सोना। तो ऐसा करते हैं साधना। और क्या होता है, ये सब लालची होके बैठते हैं। लालची होके मतलब कोई वीर साधना करता है, कुछ भी साधना करते हैं, मन में अपना जो लालच होता है, ये कहते हैं ना लालच बुरी वाला होता है। ज़्यादा लालच तो नहीं करना चाहिए, और ख़ास करके साधना में कोई भी लालच अपने मन में नहीं रहना चाहिए। अपनी इष्ट के प्रति पूर्णतया समर्पित होना चाहिए, तभी जाके कोई साधना सिद्ध होता है। सिर्फ इष्ट के प्रति नहीं, अपना गुरु, अपना इष्ट, अपना मंत्र शक्ति के प्रति पूर्णतया समर्पित होने के बाद ही और पूर्ण ज्ञान रखने के बाद ही साधना सिद्ध होता है। नहीं तो काफ़ी ऐसे लोगों का आप मत ले सकते हैं, जैसे कि साधना में बैठते हैं, थोड़ा बहुत अनुभव भी होता है, पर साधना सिद्ध नहीं होता है।
काफ़ी ऐसे चैनल है जिन्होंने अनुभव भी डाले हैं, काफ़ी सारे काफ़ी सारे अनुभव डालते हैं कि ये साधक को ये अनुभव हुआ। देखिए एक बात बताऊं, अनुभव सबको होता है। कोई भी साधना करोगे, कोई भी मंत्र जप करोगे तो उसमें अनुभव होगा ही होगा, क्योंकि किसी शक्ति को बुला रहे हैं हम तो उसमें अनुभव तो देगा ही देगा। पर उस शक्ति को बुलाने के बाद हमको सिद्धि हासिल हुआ कि नहीं, ये सबसे मायने रखता है कि कितने लोगों को सिद्धि हासिल होता है और कितने लोगों को अनुभव होता है। ये बात देखिए, कोई बोलता है मेरे साधक को, मेरे जितने भी साधक है सबको अनुभव हो रहा है। हाँ, अनुभव तो होगा ही होगा, क्योंकि मंत्र सही है, विधि सही है, अनुभव तो होगा ही होगा। साधना में जब मंत्र जब करेंगे, जो सामने वाला शक्ति को दुख पहुंचा, सामने वाले शक्ति को हम महसूस करा रहे हैं कि हम तेरे मंत्र को जाप कर रहे हैं, तो वो भी अपना होने का एहसास कराएगा आपको। तो दोनों एक दूसरे को अनुभव करेंगे, लेकिन सिद्धि हासिल नहीं होगा ना इससे। सिद्धियों की मार्ग जो है वो गुरु ही प्रशस्त करेगा, दूसरा कोई और नहीं। और तरीका होता है, अपने अंदर वो शक्ति लाओ, ऊर्जा शक्ति अपने अंदर पैदा करो, गुरु बलय लो, गुरु गुरु को, गुरु के मंत्र को सिद्ध करके गुरु बलय अपना मजबूत करो, अपना इष्ट की जो शक्ति है उसको बढ़ाओ, तभी जाके हर वो स्थिति से आप जूझ सकते हो और साधना में सिद्धियाँ पा सकते हो। चाहे वो तामसिक साधना हो, चाहे वो सात्विक साधना हो, चाहे वो राजसिक साधना क्यों ना हो, कोई भी भी साधना करो, हर चीज़ों में गुरु का रहना बहुत ही ज़रूरी है, क्योंकि गुरु ही पूर्ण है, गुरु के अलावा सब अपूर्ण है। बिना गुरु के आप कोई भी साधना में सिद्धियां हासिल नहीं कर सकते। जो बोल रहा है मैं बिना गुरु के सौ सिद्धियां, दो सौ सिद्धियां, पाँच सौ सिद्धियां पाए, वो पा सकता है, लेकिन उसको कुछ काम बोलोगे वो कर नहीं पाएगा। क्यों? क्योंकि उसके अंदर वो झूठा है, उसके अंदर वो सामर्थ्य नहीं है। शक्तियाँ तो आते जा रहा है, लेकिन वो शक्ति के बाहर को, वो बेग को संभालने के लिए भी उसके पास शक्ति नहीं है। समझ पाए? तो गुरु एक ऐसा चीज़ है, सबसे पहले साधकों के लिए गुरु धारण करना है। तो एक भाई ने मुझे सवाल पूछा था जो मुझे अच्छा लगा था कि आप ज़्यादातर साबर मंत्र के बारे में बताते हैं, इसका कारण क्या है? देखो, साबर मंत्र आज के समय में सबसे उपयोगी जो होता है वो साबर मंत्र है। मंत्र कई सारे हैं, वैसे तो मुख्यतः तीन प्रकार की, जो वैदिक, तंत्रोक्त और साबर मंत्र। साबर मंत्र अपने आप में ही पूर्ण है, अपने आप में ही संपूर्ण है। हर प्रकार की साबर मंत्र रचना की गई है। वैसे साबर मंत्र का संख्या कितना है तो आप सौ करोड़, साबर मंत्र का कुल संख्या है सौ करोड़। उनमें से मत्स्येंद्रनाथ, गुरु गोरखनाथ, नवनाथ ने और चौरासी सिद्धों ने कितने क्या लिखा था, वो सब अलग अलग संख्या के मात्रा में टोटल लेकिन सौ करोड़ है साबर मंत्र की संख्या जो कहलाता है। तो आज के ज़माने में हर मंत्र जब किलित होता है तो फिर भी उस जगह में बिन साबर मंत्र कभी किलित नहीं होता है। साबर मंत्र का आज भी प्रभाव देखा जा चुका है। काफ़ी सारे ऐसे साबर मंत्र हैं जिनको आज भी जाप किया जाता है, बस ग्यारह बार, एक सौ आठ बार जाप करते ही हम उसका परिणाम देखने को मिल जाता है हमको। क्योंकि साबर मंत्र को स्वयं सिद्ध जो हमारे पहले जो थे स्वयं सिद्ध साधकों ने रचना करके गए थे, मतलब साधकों ने अपने ही मंत्र को अपने ही जप करके सिद्ध करके रचना करके गए उसका, तो वो स्वयं सिद्ध है। और कुछ मंत्र है जो जिसको हमको सिद्ध करना पड़ेगा, सिर्फ एक हज़ार आठ, एक सौ आठ या ग्यारह, दस हज़ार आठ, इतने संख्या में जप करने से हमारे साबर मंत्र सिद्ध हो जाता है।
साबर मंत्र में भी जितना कुछ भी कहा जाए वो कम है। वैसे तो साबर मंत्र को पाँच भाग में विभक्त करा जाए, विभक्त किया गया है, जैसे कि डार डार, बर्बर, अढ़ैया, बराट, यम। इनमें से सबसे पावरफुल जो होता है वो यम साबर मंत्र, जिसमें गाली गलौज के साथ देवी देवता का आह्वान किया जाता है। और उससे पहले और एक साबर मंत्र है अढ़ैया साबर मंत्र, जिससे हम देवी देवता का प्रत्यक्षीकरण कर सकते हैं। इस साबर मंत्र का अलग अलग किस्में है अलग अलग विद्या है। तो वो सब गुरु ही चयन करता है एक अपने शिष्य के लिए कि उसको कौन सी रास्ते में जाना चाहिए, कौन सी रास्ते में शिष्य को, मेरे शिष्य को सिद्धियाँ मिलेगा, क्या मेरे शिष्य के लिए सात्विक साधना सही है या तामसिक साधना सही है, वो सब गुरु ही चयन करता है। मैं गुरु को ज़्यादा मतलब यहाँ मैं गुरु को ज़्यादा स्ट्रेस ये दे रहा हूँ, मैं मतलब ज़्यादा देने का कारण ये है मेरा कि गुरु ही आपका हर वो चीज़ मतलब चाबी का जो ताला होता है वो वही है और कुछ नहीं है। अब इधर उधर भटकने से अच्छा है किसी एक योग्य गुरु के पास जाइए और साधना में कभी भी अपना मन को इधर उधर विचलित ना करे, चाहे कितनी भी बड़ी लोभ आने दो मन में, उसको मतलब दिखने से बाहर जो एक चीज़ कहते हैं ना, बाहर से जो अच्छा दिखता है वो अंदर से उतना ख़राब होता है। तो ऐसा ही बात है साधना में तो काफ़ी लोग, काफ़ी सारे चैनल वाले चिकनी चुपड़ी बातों से आपको बहलाते हैं कि ये साधना करो, ये सिद्धियाँ मिलेगा, आपको धन संपत्ति सब कुछ मिल जाएगा। पर जो बोल रहा है क्या उस सच में वो किया है? मैंने हाफिज़ जिन का एक साधना छोड़ी थी, उसमें मैंने खुद किया है उस जिन को सिद्धि, तो उसके बारे में मैं बताया था। और मैंने मेरे बाद भी उसको तेरह बंदे ने सिद्ध किया, पहले तो ग्यारह बंदे ने किया था, अभी सके समय में दो बंदे और सिद्धि किए हैं। तो वो चीज़ होता है जो मैंने किया था, मैंने बताया। ऐसे काफ़ी सारे साधना मेरे पास पड़ा हुआ है, उसके बारे में भी मैं जानकारी देता हूँ। किसी को मैंने किया है, किसी को नहीं किया है। ऐसा नहीं है कि मैं सबको हर कोई साधना को कर सकता हूँ, ऐसा नहीं है। जो बोल रहे हैं मैंने पाँच सौ हज़ार साधना की है, ये तो झूठा बोल रहे हैं, सरासर झूठे। क्योंकि एक इंसान की हिसाब से देख लो, वो जब बचपना छोड़ के वो अठारह उन्नीस साल होगा तभी जाके कुछ समझ में आएगा उसके अंदर। फिर अपने अंदर धीरे धीरे गुरु मंत्र गुरु के साथ जुड़ते हुए धीरे धीरे एक एक चीज़ सीखने तक उसको बीस बाईस साल लग जाएगा। फिर एक एक साधना में बैठने का, एक साधना के बारे में पूर्ण जानकारी रखना और साधना को पूर्णतः सिद्ध करना, प्रत्यक्षीकरण करना, उसको तो काफ़ी समय लग जाएगा। तो अपने ज़िंदगी में कोई 500 साधना या 200 साधना, 400 साधना, 100 साधना, 100 साधना, 50 साधना भी कैसे कर सकता है? ये तो सरासर झूठ ही हुआ ना। तो वैसे ही बात है ना, मैंने 50 साधना की है, मैं ज़्यादा से ज़्यादा 5-6 साधना किया हूँ, और जितने में भी किया मैंने वो पूर्णतः सफलता रहा मेरा। हाँ, मैंने भी पहले पहले काफ़ी सारा साधना ऐसा था जिसमें असफलता को मैंने देखा है कई बार, कि एक बार नहीं कई बार मैंने असफलता का मुंह देखा पहले पहले। फिर धीरे धीरे मैंने जब ए टू जेड पूर्णतः ज्ञान रखा, फिर धीरे धीरे गुरु के साथ गुरु के साथ जुड़ा, मुझे भी काफ़ी साल समय लगा है। फिर धीरे धीरे मुझे सिद्धियाँ हासिल हुआ, धीरे धीरे मैंने प्रत्यक्षीकरण भी किया शक्तियों का। तो ऐसा मेरा खैर अलग चीज़ होता है। तो ऐसे ही आपको भी उसी लाइन पर चलना चाहिए। रास्ता अनेक है, लेकिन हमको जो आखिर जगह पहुंचना है वो एक ही होता है, जो है सिद्धियों, सिद्धियाँ की तरफ, जो सिद्धि हासिल।
चाहे आप किसी भी पंथ से हो, किसी भी रास्ते से चलो, किस, कुछ भी करो, उसमें कोई मायने नहीं रखता है। सिद्धियाँ तो आखिर में आपको भी चाहिए, मुझे भी चाहिए। और शक्ति का प्रत्यक्षीकरण हर कोई नहीं कर पाता है। उसके लिए तोड़ तरीका होता है। ए टू जेड चीज़ों के स्टेप बाय स्टेप करोगी तभी जाके कुछ होगा हासिल। नहीं तो ऐसे ही सौ साल क्या, दस साल क्या, पचास साल भी भटकते रहोगी, कोई फ़ायदा हासिल नहीं होगा। चाहे आप कुछ भी करो। और सिर्फ़ साबर मंत्र नहीं, गुरु के मुख से सुना गया हर मंत्र ही आपके लिए फलदायी होगा। ये बात भी ध्यान रखना। बिना गुरु के चाहे हज़ारों सिद्धियाँ करो। और एक बात है, किसी एक के पास टिके रहो, किसी किसी भी चैनल देखो, किसी भी कुछ भी करो, किसी के पास भी जाओ तो ए टू जेड लास्ट तक उसी के पास ही टिका रहो तो आपको सबसे ज़्यादा फ़ायदेमंद होगा। और किसी सबसे खुश, खुशी बात ये हुआ कि किसी भाई ने मेरे खाते में आज पंद्रह हज़ार डाले हैं, मैंने उनको मांगा भी नहीं था, कुछ भी नहीं था। वो भाई भी कौन है शायद मैं जानता हूँ, क्योंकि उनको जिन सिद्धि हुआ था, उन्होंने खुशी होकर दिया था। तो मेरे जो पहले जो चार्जेस लिया था इकतीस सौ रुपया जो जिन सिद्धि के लिए, तो उनको वही देना चाहिए। बाकी जो पंद्रह हज़ार है मैं उनको उनसे अकाउंट नंबर लेके दोबारा मैं वापस कर दूंगा, क्योंकि मुझे वो पैसे का ज़रूरत नहीं है। जितना चाहिए उतना ही मैं खुश हूँ। ठीक है, बस इतना ही कहता थे कहना था मुझे कि आज जिन्होंने ज़्यादातर क्वेश्चन इसी के ऊपर आया था मुझे कि सिद्धियाँ कैसे हासिल किया जाए, गुरु क्या है। गुरु भाई, गुरु एक शब्द ऐसा है जिसके बारे में कभी भी कोई पूर्णतः जानकारी नहीं दे सकता। गुरु वो मतलब क्या बताऊँ, एक इंसान को गुरु का इतना ज़्यादा ज़रूरत है साधना के लाइन में, जैसे कि एक मछली को पानी का ज़रूरत है। साधना लाइन में जो आगे जा रहा है और बिना गुरु के जा रहा है तो सोचिए कि बिना सांस के वो चल रहा है, ऐसे ही बात है, कोई फ़ायदा हासिल होने वाला नहीं है। और नेट से जुड़ के जो भी साधना सिद्धियाँ कर रहा है उसको तो भगवान ही जाने <laughs> और उसके गुरु को जाने, क्योंकि नेट में देखो कोई पूर्ण ज्ञान नहीं दे सकता। कोई भी किसी भी साधना के बारे में आधा पाँच मिनट, दस मिनट, पंद्रह मिनट में कैसे पूर्णतः जानकारी दे सकता है। जबकि साधना में पहले तो आसन जप से लेके गुप्त क्रिया से लेके जल क्रिया से लेके उसका आसन का तो सात आठ मंत्र हो जाएगा, फिर अपने जल क्रिया का मंत्र जल का क्रिया किया जाएगा, फिर अपना सारे देवी देवता को आह्वान करने के बाद, जैसे कि आप एक एग्जाम्पल के तौर पे, जैसे कि आप यक्षिणी का साधना कर रहे हैं तो आपको शिव जी का करना पड़ेगा, पहले तो गुरु का करना पड़ेगा, फिर गणपति का करना पड़ेगा, फिर शिव जी का करना पड़ेगा, फिर यक्षराज कुबेर का करना पड़ेगा, फिर आपको यक्ष अष्ट यक्षिणी का पूजन करना पड़ेगा, फिर जो मूल यक्षिणी है उसका पूजन करने के बाद ही उनका सबका मंत्र जप किया जाएगा। तो उसके बाद अंग पूजन, न्यास, विन्यास, करन्यास, षडन्यास, विनियोग, बहुत सारे काफ़ी कुछ चीज़ें इनको मैंने <laughs> बताना नहीं चाहता हूँ। तो ये सब चीज़ कैसे क्या संभव हो पाएगा कि यूट्यूब में वीडियो में कोई बता देता है रोम ह्रीम क्या है, क्या क्या बताता है लोग, कोई भी मंत्र ले लो, कोई सा भी मंत्र उठा के कर लो, सिद्धियाँ होने वाला ऐसा है नहीं। मंत्र को पूर्णतः उत्कीलन करो और स्टेप बाय स्टेप चलो, तभी जाके सिद्धियाँ कुछ हासिल होगा। और गुरु से जुड़ के ही करो, किसी भी, सर मेरे लिए मेरे से जुड़ने के मैं नहीं कह रहा हूँ, चाहे आप किसी भी गुरु से जुड़ रहे हो, किसी भी योग्य गुरु को चुनो जिसने खुद इस चीज़ को किया हो, जिसने खुद इस चीज़ को अनुभव किया हो, जिसने खुद इस चीज़ को प्रत्यक्षीकरण किया हो, जिसने खुद इस चीज़ को जाना हो, समझा हो, बुझा हो। बस इतना ही कहना चाहूँगा, सोच समझ कर कुछ भी कीजिए, सोच समझ कर कीजिए। जय अघोर हाड़ू।